हरे कृष्णा, मैं भुवन सुंदरी राधा देवी दासी govindas cuisine में आपका हार्दिक स्वागत करती हूँ। भारतीय भोजन के जो प्रमुख भोजन है उसमें आता है दाल, चावल, सब्जी और रोटी या चपाती। और भारतीय भोजन में हम देखा जाए तो अलग-अलग प्रांत में अलग-अलग टाइप्स की रोटियां बनाई जाती है। और आज हम देखने जा रहे हैं चावल के आटे की रोटी या तांदुल की रोटी, उसे बहुत सारे अलग-अलग टाइप्स के नाम से जाना भी जाता है। और इस रोटी को आप ब्रेकफास्ट, लंच या डिनर में कभी भी इस रोटी को आप सब्जी या करी के साथ सर्व कर सकते हैं। और यह जो रोटियां हैं वो इतनी सॉफ्ट बनती है और बिना क्रैक के कैसे बनाते हैं वो आज हम देखेंगे। चलिए बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले यहाँ पर हमने डेढ़ कप चावल का आटा लिया है। चावल का आटे को आप चक्की में पिसवा सकते हो या प्रोविज़न स्टोर्स पर आसानी से मिल जाता है। सबसे पहले हम एक कढ़ाई में डेढ़ कप पानी लेंगे, स्वाद अनुसार नमक डालेंगे, इसमें हम आधा चम्मच घी डालेंगे और घी को मिक्स कर लेंगे पानी में और इसे बॉईल होने देंगे। आप देख सकते हैं पानी जो है वह अभी उबल रहा है और इसी स्टेज पर हम इसमें चावल का आटा डालेंगे डेढ़ कप। फ्लेम को हम लो ही रखेंगे और इसे मिक्स कर लेंगे। और इसमें याद रहे कि डेढ़ कप अगर हमने आटा लिया है तो डेढ़ कप इसमें पानी लेना है। यह अच्छे से मिक्स कर लेंगे। यह पूरी तरह से तो मिक्स नहीं हो पाता है, मगर जिस तरह यहाँ दिख रहा है वैसा ही हमें मिक्स कर लेना है। मिक्स करने के बाद स्टोव को बंद कर देंगे और अब इसे ढक्कन लगाकर हम पंद्रह मिनट के लिए ऐसे ही रख देंगे। पंद्रह मिनट हो गई है, आइए चेक कर लेते हैं। एक बार मिक्स कर लेंगे। अभी भी वह गर्म है, हम मिक्सिंग प्लेट में निकाल देंगे। यहाँ पर हमने मिक्सिंग प्लेट में निकाल दिया है और वह थोड़ा सा गर्म है तो ध्यानपूर्वक हम इसे मसलेंगे। यह जब गर्म रहता है तभी हमें इसे मिक्स कर लेना है अच्छे से। अब हम इसमें दो से तीन टेबलस्पून जितना पानी डालेंगे, ऊपर से छिड़केंगे।
और इसे मिक्स कर लेंगे। अब यह अच्छे से मिक्स हो जाएगा, आप देख सकते हैं। धीरे धीरे वह पूरा आटा जो है वह जुड़ जाएगा। और इस रेसिपी में इस्तेमाल की गई सारी सामग्री की लिस्ट हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी है, आप वहां चेक कर सकते हैं। अब आप देख सकते हैं कि आटा जो है वह स्मूथ हो गया है, सब अच्छे से मिक्स हो गया है। अब यहाँ पर हम आधा चम्मच घी डालेंगे, आटे को ले लेंगे और इसे अब अच्छे से मसल लेंगे। आप देख सकते हैं आटा जो है वह बहुत ही स्मूथ हो रहा है। अभी यह बिल्कुल रेडी है। जब भी आटा सब गर्म है तभी हमें सब करना है। इसका टेक्सचर भी बिल्कुल परफेक्ट है। अब इसके हम मीडियम साइज़ के लोए बना लेंगे। आपको जिस साइज़ की चपाती बनानी हो उस साइज़ के लोए बनाने हैं और बिल्कुल इसी तरह हम सारे लोए बना देंगे। और लोए को हमें ढककर ही रखना है, खुला नहीं रखना है। रोटी बनाने के लिए यहाँ पर हमने थोड़ा सा चावल का आटा लिया है। अब एक लोया लेंगे और जब भी हम रोटी बनाएंगे तभी हमें इस लोए को मसल लेना है ताकि बिल्कुल भी इसमें क्रैक ना आए। और अब हम इसे आटे में डालेंगे और हम बेलना शुरू करेंगे। हल्के हाथों से इसे बेलना है, बहुत ही आसानी से रोटी बन जाती है। आप देख सकते हैं बिल्कुल भी क्रैक्स नहीं है। थोड़ा सा आटा लेंगे, बहुत ज़्यादा मोटी भी नहीं और पतली भी नहीं, मीडियम थिकनेस रखनी है रोटी की। यह बिल्कुल तैयार है। और एक रोटी दिखा दूंगी। इसी तरह हमें मसल लेंगे लोए को और चावल के आटे में डिप करेंगे और इसे बेलेंगे। आगे भी हमने रागी की रोटी की रेसिपी शेयर की है, आप उसे भी चेक कर सकते हैं। वह भी glutenfree है और बहुत ही हेल्दी भी है। यह रेडी है। बिल्कुल इसी तरह हमें सारी रोटियां बेलनी है। यहाँ पर हमने तवा गरम करने रख दिया है, उस पर रोटी डालेंगे और उसे सेक लेंगे। ऊपर से जब थोड़े से बबल्स आने लगे तभी हमें इसे पलट लेना है। आप देख सकते हैं थोड़ी सी फूल रही है, हम पलट लेंगे और दूसरी साइड भी उसे मीडियम फ्लेम पर ही हमें कुक करना है।
अब हम इसे चिमटे की मदद से रोटी को फ्लेम पर ले लेंगे और इसे सिक लेंगे। आप देख रहे हैं बिल्कुल फुली फुली सी रोटियां बन रही है। आप तवा पर भी इसे फुला सकते हैं। अब यह रेडी है। इसी तरह हम दूसरी रोटी भी बना लेंगे। इसे बबल्स आने तक इसे सिक लेंगे एक साइड से। अब इसे हम पलट लेंगे। तवा पर भी वह फुला सकते हैं हम इसे। अब हम फ्लेम पर ले लेंगे और इसे फुला लेंगे। और इसी तरह हमें सारी रोटियां बना देनी है। आप एक एक बेल कर एक एक फुला सकते हो या सारी रोटियां बेल कर भी इसे आप फुलाने के लिए रख सकते हो। सारी रोटियां हमने बना ली है। आप देख सकते हैं कि वह बिल्कुल भी सॉफ्ट है और क्रैक्स बिना की है। ये लॉन्ग टाइम तक ऐसे ही सॉफ्ट रहती है। अब इसके ऊपर हम घी लगा देंगे और इसी तरह सारी रोटियां पर हमें घी लगा लेना है। चावल की आटे की रोटियां बिल्कुल तैयार है। तुलसी पत्र रखकर भगवान जगन्नाथ जी को भोग अर्पण करेंगे। चावल के आटे की रोटियां का भोग हमने भगवान जी को लगा दिया गया है। आप भी इसे ज़रूर ट्राई कीजिए। अगर आपको भोगा रेसिपीज अच्छी लगती है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिए और बाजू में दिए गए बेल आइकॉन पर क्लिक कीजिए ताकि भोगा रेसिपीज आपको मिलती रहे। हमेशा जपिए हरे कृष्णा हरे कृष्णा कृष्ण कृष्णा हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे।